हेलो दोस्तों, welcome to my vlog. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, it really means a lot. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इजी dal tadka और jeera rice की रेसिपी शेयर करूंगी। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ जल्दी बन जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं dal tadka. इसके लिए सबसे पहले मैंने एक कटोरी अरहर की दाल आधे घंटे के लिए पानी में भिगो के रखी थी। दाल को अब हम प्रेशर कुकर में डाल रहे हैं। साथ ही साथ हम इसमें 4 कटोरी पानी भी डालेंगे। एक कटोरी दाल के लिए मैंने यहाँ पर 4 कटोरी पानी इसमें डाला है। दाल में अब एक चुटकी हींग डाल दीजिए, आधी चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालिए, आधी चम्मच इसमें लाल मिर्च का पाउडर डालिए, अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालिए और आधी चम्मच इसमें घी डालिए। अब इसे प्रेशर कुक होने के लिए रख दीजिए। इसे अच्छे से मिक्स कर कर प्रेशर कुक होने के लिए रख दीजिए। एक सीटी तेज आंच पे आने दीजिए और बाद में गैस को धीमा करके 15 मिनट के लिए इसे धीमी आंच पर प्रेशर कुक होने दीजिए। जब तक हमारी दाल प्रेशर कुक हो रही है तब तक हम अपना jeera rice भी बनाना शुरू कर देते हैं। इसके लिए मैंने 1.5 कटोरी राइस लिया है, जिसे आधे घंटे के लिए मैंने पानी में भिगो के रखा था। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में 1 चम्मच घी ले लीजिए। आप चाहें तो घी की जगह ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें एक तेज पत्ता डालिए, एक बड़ी इलायची डालिए और 2 लौंग डाल दीजिए। एक छोटा टुकड़ा इसमें दालचीनी का डालिए। अब इसमें एक छोटी चम्मच ज़ीरा डाल दीजिए। गैस फ्लेम को इस समय लो रखें। जब हमारा ज़ीरा तड़कने लगे तब इसमें पानी डाल दीजिए। जितना राइस आपने यूज़ किया है उससे डबल आपको इसमें पानी डालना है। मैं यहाँ पर इसमें 3 बोल पानी का डाल रही हूँ। अब इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स करें। अब इसमें राइस डाल दीजिए। गैस फ्लेम को इस समय तेज कर दीजिए और इसमें एक बॉईल आने दीजिए। अब इसमें बॉईल आने लगा है। इस समय गैस फ्लेम को फिर से लो कर दीजिए और ढककर राइस को पकने दीजिए। बीच में राइस को एक बार खोलकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। राइस को धीमी आंच पर ढककर तब तक पकने दीजिए जब तक कि इसका सारा पानी अच्छे से एब्जॉर्ब ना हो जाए और हमारा राइस अच्छे से गल ना जाए। जब तक हमारा राइस पक रहा है तब तक हम अपनी दाल का तड़का रेडी कर लेते हैं।
इसके लिए मैंने यहाँ पर एक टमाटर लिया है जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। एक प्याज लिया है जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। एक छोटा टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है और 10 से 12 कलियां लहसुन की ली हैं। आप चाहें तो इसके बजाय एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं अदरक और लहसुन को कूटकर उसका पेस्ट रेडी कर रही हूँ। फ्रेश पेस्ट का टेस्ट ही अलग होता है फ्रेंड्स, इसलिए अगर आपके पास टाइम हो तो अदरक लहसुन का फ्रेश पेस्ट ही यूज़ करें। आप चाहें तो मार्केट में मिलने वाला अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तड़के के लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई में एक बड़ी चम्मच तेल लिया है। इसमें मैं अब एक चुटकी हींग डाल रही हूँ। एक छोटी चम्मच इसमें ज़ीरा डालिए, आधी छोटी चम्मच इसमें राई डाल दीजिए, एक सूखी लाल मिर्च तोड़ के इसमें डाल दीजिए। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालिए। गैस को इस समय लो फ्लेम पर ही रखिए और आधे मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे सौटे करें। अब इसमें कटा हुआ प्याज डाल दीजिए। प्याज को मीडियम फ्लेम में तब तक सौटे करें जब तक कि उसका कलर हल्का पिंक ना हो जाए। प्याज का कलर अब लाइट पिंक हो चुका है। इस समय अब हम इसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे और गैस फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम इसे तब तक सौटे करेंगे जब तक कि हमारे टमाटर अच्छे से गल ना जाएं। टमाटर अब अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसमें बॉईल की हुई दाल डाल देंगे। दाल को अच्छे से मिक्स करें। गैस फ्लेम को इस समय हाई कर दें और इसमें एक बॉईल आने दीजिए। दाल में बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। अब इसमें आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल के उसे अच्छे तरीके से मिक्स करें। गैस को इस समय बंद कर दीजिए और एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी अपने हाथों से क्रश करके दाल में अच्छे तरीके से मिला लीजिए। हमारी dal tadka अब रेडी है। राइस को चेक करते हैं। इसका भी सारा पानी अब सूख चुका है और राइस अच्छे से गल गया है। हमारा jeera rice भी तैयार है। दोस्तों, ये रेसिपी बहुत ही जल्दी रेडी हो जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। प्लीज़ आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you friends for watching this video.